हलो फ्रेंट्स वेलकम तूच सुर्या कलासेश हम लोग अपनी इस वीडियो लेचेर में डिस्कस करने वाले हैं इनफ़ेसन अकाउटिंग जो कि इंफ्लेशन अकाउटिंग का सिकेंड पाठ है बता गया है कि हम इस वीडियो लैचेर में स्टार्ड करते हैं मेनिंग से meaning of accounting for changing price एक क्या होता है यह क्या कुछ अलग चीज बता रहा है क्या है नहीं एक कुछ अलग चीज नहीं है यह हमारा inflation accounting की ही meaning को describe कर रहा है बता रहा है accounting for changing price is also known as inflation accounting वानिए इसको हम क्या एक और नाम से जानते हैं जिसको हम inflation accounting के नाम से जानते हैं लग चेंजिंग प्राइस accounting for changing prices को हम एक और नाम से जानते हैं inflation accounting को यह हम कर सकते हैं inflation accounting को हम एक और नाम से जानते हैं जिसको हम क्या करते हैं accounting for changing prices क्या होता है कि इसमें नॉर्मली होता क्या है कि जो प्राइस होती है ना हमारे गुड्स की या जो केपिल की जो होती है एसट की ओ अपवार्ड चेंज होती रहती है मतलब जैसे अगर मानते हैं 2010 में हमारी प्राइस थी किसी एसट की दो लाख रुपे तो 2011 बढ़कर कितनी हो हो जाती है 2011 मदता हो जाती है तीन लाख रुपे यानि अ अप रड हां मेसा अप रड चेंज होती है डेलेकिन अपीखर आंब लोकिन नारमली क्या होता है यह ऊप रड ही होता है ठीक अब 2000-12 म कितना हो गया माल चौन्स मेरा की तो इस तरह से प्राइस accounting all items in the financial statement are soon at their current price current value पर अच्छे inflation accounting में बताया गया है inflation accounting मतलब यह होता है हमारा historical accounting होती है जो अब तक हम करते आये हैं जो अब तक हम करते आये है historical accounting में जो भी हम balance बनाते हैं वो किसवा बनाते हैं historical cost बनाते हैं लेकिन बता है इन्फलेशन accounting में इन्फलेशन accounting में जो भी हम balance बनाते हैं या profit and loss बनाते हैं और current बेलूप बनाते हैं किसवा बनाते हैं current बेलूप बनाते हैं ठीक यह हैं difference होता है अब बताया object to of inflation accounting इन्फलेशन accounting का क्या objective है inflation accounting का क्या objective है इसका उद्देश क्या है बताए पहला उद्देश इसका है to improve the quality of information furnished in financial statement for decision making देख गिया कि जो financial statement हमें information provide करता है उसकी quality को improve करना ही main उद्देश से होता है inflation accounting का जिससे हम अपना decision ले सके जिससे हम अपना decision ले सके भविश में decision हम ले सके सिकेंड हमारा अब्जेक्टू होता है इन्फिलेशन एकाउंटिंग का बता गया है तू प्रोवाइड बेटर वेसिस फ़र इंटर पीरियेड कमपरीजन और फाइनिसल स्टेटमेंट अच्छा इंटर पीरियेड मतलब एक पीरियेड 2010 का अगर 2011 से हमको कमपरीजन करना है तो हम देखना चाहते है कि 2010 की पॉर फोर मेंट से 2011 की फॉर मंसी हमारे फ़र्म की क्या बेटर हुई है क्या अच्छी हुई है क्या बुरी है अगर हम ऐसा कमपरीजन करना चाहें इन chiltalब में कि कौनसे हमारी हमारे फ़र्म की टी और कॉन किस एक यर में हमारे वर्म की पॉर्फ बता गया है तीसरा हमार 2 facilitate the comparison of performance अब टू डिफरेंट पीरियड़ औफ एंड इंटर फोर्म और अच्छा यह एक और जोड़ दिया इंटर फोर्म कंपरीजन आनि एगर एक फोर्म का अगर एक फोर्म का अगर दूसरी फर्म से कंपरीजन करना करना हो जो कि एक ही तरह की बिजनस करती है जो कि एक ही तरह की बिजनस करती है अगर इनके प्रफॉर्मेंसी में एगर इनके प्रॉफिट में या प्रफॉर्मेंसी में या ग्रास प्रॉफिट रेशियो में नेट प्रॉफिट रेशियो में अगर इन एकान्टिंग उस समय बहुत सी ज़यादे χिलप फूल होता है अब बताया गया है मेथर्स एकांटिंग इंफर्स के लिए कौन कौन से मेथर्स होते हैं उसके बारे atm पीप्र संब डेकांटिंग न फरस्वें हूं क्या करते हैं और इन फ्रिसंग करते हैं अन्य हमारा स्टिननाम है इनप्लेशन एकम्टिंग चेयरद नीटा के सब्सक्0bad ू पहला सब्सक्राइब यह हमारे पास पेकनिक्टिस जिसको हम हिंडी में PPT भी कहते हैं और कोई कोई इसे बस सी सारी करेंट पावर गरेंट या работает टेकノिक्स को हम कोई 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 इसे PP नाम से जाटा है है और कोई पूड़ा लिखता है मताया है डिप्लेश्मेंट कोस्ट एकाउंटिंग टेक्निक्स और आर्च एटि करेंट वैलू एकाउंटिंग टेकनिक्स इसमें भी धिश्म्राइब आब जोड सकते हैं और करेंट कोश्ट एकाउंटिंगं तो हमारे पास फोर मेठोज्ड बताए गया है इंफिलेशन एकाउंटिंग को करने के लिए तो आई यहां फर्स्ट मिथर से स्टाट करते हैं फर्स्ट में बताया गया है क्या फर्स्ट मिथर हमें बता रहा है करेंड पर्चेजिंग पावर टेकनिक्स करेंड पर्चेजिंग पावर टेकनिक्स एक क्या कहता है यह में था समस्य क्या कहता है एक गटाइब करेंट पर चेजिंग पावर टेकनीक्स टेकनीक और एकाउंटिंग रिक्वार्डी कम्पनीज टू कीप देयर रिकॉर्ड रिकॉर्ड हम किसमें रखते हैं and present the financial statement on conventional historical cost basis but it further require presentation of supplementary statement in terms of current purchasing power of the currency at the end of the accounting period currency यहां देखे currency बताईगी है नि बता क्या रहा है कि इसमें दो बैलेंसिट होंगी इस मेथर्स के अंसार एक ही company के दो बैलेंसिट होंगी जो कि पहला बैलेंसिट बना जाएगा ओर historical cost के basis मों बना जाएगा and second balance जो बना जाएगा ओकरन पर चेजिंग पावर और टेकनिक्स य और इसमें profit and loss भी बना जाएगा जो कि एक before conversion के पहले का रहेगा एक after conversion के बात का रहेगा तो बताया गया है क्या है in this methods the various items of financial statement means profit and loss account and balancing profit and loss account के जितने भी items होंगे and balance के जितने भी items होंगे उनमें क्या क्या जाएगा are adjusted with the help of recovery general price index general price index जिसको हम GPI के नाम से भी जानते हैं the wholesale price index of the RBI और एक general price index हम किसका लेंगे वो लेंगे wholesale price index of the RBI और एक RBI जो होती है वो क्या करती है एक general price इंडेक्स इसू करती है ठीक है और होल सेल प्राइस इंडेक्स इसू करती है इसे हम लेंगे RBI के दवारा इसू किया गया मतलब क्या होता है कि RBI जो होती है एक general price index बनाती है सभी commodity के लिए एक group of commodity इसमें कई commodity होती है कई commodity होती है normally 100, 200, 300, 500 commodity हो सकती है इनके लिए इस सभी commodity के लिए वह सिर्फ एक ही क्या बनाती है जनरल price index बनाती है जनरल price index बनाती है एक ही प्राइस इंडेक्स होता है उसी के आधार पर इस जनरल price index के आधार पर हम conversion करते हैं historical cost को हम conversion करते हैं किसमें inflation मतलब एक new current value पर ठीक है जैसे बता गया है कि देखें अगर इसमें कोई asset है क्या हम लोगों ने income tax income tax जब हम पढ़ रहे थे उसमें हम लोगों ने discuss किया है income under the head capital gain capital gain के बार में discuss किया है कि इंकम टक्स में क्योंगे capital gain दो तरके होते हैं एक short term capital gain जो की short term capital asset पर प्राप्त किया जाता है rise होता है short term capital asset को transfer करने के पर जो हम को gain received होता है उससे हम short term capital gain के नाम से जानते हैं यह जो long term तर्म केम तेल एशाड को ट्रांसफर करने की बाद जो ืट इंकोर में आराइज होती है उसको लाइंट अाम से जानते हैं तो बताया गया की सौट टम टर्म गेंट के लिए तो कोई प्राब्बलम नहीं होती थे मुझे साथ तरम हुना सुरी है साटम केपिल गेन को कलकुले मैं करने में कि सामय हमें कोई भी प्राबन नहीं होती थी लेकिन लुवक्ट अडर्यक रर्गेन को कल्कुलेट केमें हमें प्राइब याक प्राबलम अधी वह बता गया है लॉम तर्म कंसीडर regulatory प्रेद पर फोल बैलू आप का अंडिस्टी ड्रसन इखते थे फूल बैलू आप कंसीडरेशन जितने में सेल्स क्या गया होता था वह एसे ठीड फिर उस्सेट आप लेस करते थे लेस क्या करते थे कि इंडेक्स कोस्ट आफ कि एक विजीशन कि ठीज कि कि इंडेक्स कॉस्ट आफ इक्विजीशन मतलब ओ भाई लूजीस पर क्या मतलब यह और इंडेक्स कॉस्ट एकुजीसन हम कैसे मतलब निकालते थे पता है कि हुआ है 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 इंडेक्स कॉस्ट ओफ लिक्वीजेशन है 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 वह हम निकालते थे बैलू हम उस एसिट की बैलू लेते थे कि उसमें हम announcements करते हैं क्या है मैं सी ऑई आइ जिस्ट हम क्या करती है एक करेंट वाला होता था है क्य होता था है ककरेंट वाला है और एक हमारा सी इस यह और होता कर देते हैं यहां पर भी उसको कल्कुलेट करने के लिए करने के लिए एसे बैलू जो हिस्टौरीकल बगाश्ट पराएगा जिसे हम लेते हैं यहां पर फरनीचर हमारी कितनी सही है फरनीचर दौबगा यहें और इसको कब ख़रते हैं 2010 अईसा भी हमालते थे पालिए सट बैलू हिस्टौरीकल के हैं लिफिलेते हैं इसमें कि क्या करेंड ए ग्रोस मतलब गाल इस इंडिक्सेशन हम मालते हैं जन्र प्राइस एप्राइस इंडिक सेशन दो जा दोसमें कितना था एक कॉरेंट का करेंट का करेंट मां करें यह थो हरी बात करें ठीक तो कि और यहां इस समझे विजाब दस में था विए पांची उपिए हम इसा माल लेते हैं ठीख तो यह रहते हैं एक हाजार रुप्य एक हजार और पांच सो ठीख और यह हमारा कितना जाएगा चार लाख पे और इस चार लाख पे को हम यहां रिकॉर्ड कर लेंगे इस हैं यहां यहां क्या कर लेंगे फरनेचे तो इस तरह से से इंफ्लेशन अकाउंटिंग में हम एकॉंटिंग करते हैं ठीक वाले मिल्वारे में इसने क्रछिटेशिंग पावर टेकनिक्स ग्रीड पजीटिखिंग पावर के ये बताता है कि इसमें जुन प्रॉफिट या profit and loss account होगा और current purchasing power techniques के आधार पर बनाए जाएगा और एक कैसे बनाए जाएगा इसके बारे में भी हमने अभी पर details कर लिया है आईए हम next method की स्रब बढ़ते हैं यह हमारा है replacement purchasing power techniques replacement purchasing power techniques क्या होता है कि हर एक methods पिछले method सा क्या होता है improvement होता है तो पिछले method में जो हमने पढ़ा है current purchasing power techniques जो हमने अभी इसको देखा है current purchasing power techniques ठीक है इसमें एक problem थी इसमें एक problem इसमें ए थी कि जो हम general price indexation निकालते थे जो general price indexation था वो तर्माम goods का था माना वो various goods का मिला कर हम धेर सारी community माने group of community का मिला कर एक ही इनका सिर्फ एक ही general price indexation निकाला जाता था लेकिन क्या ऐसा possible होता है real में कि सभी goods जो हमारे पास जैसे diesel है petrol है या क्या जितना दाम जितना increase petrol के दाम में जितनी price increase होगा उतना ही price diesel के दाम में भी increase होगा क्या ऐसा समदों है ऐसा हो सकता है कि diesel के price में जाते increase हो और petrol के price में प्राइस में कम हो ऐसा हो सकता है अप सपोज करें हमको lend हमको हमारे पास एक asset है फालेंड और इसकी हमको price चाहिए inflation price इनको चाहिए इसकी current price चाहिए ठीक है तो क्या हम General price संचेता है इसको डिटर्माइंट कर पाएंगे हो सकता है लेंड की प्राइयों यंपीष ही नहीं हों amendments अ एसा भी होसकता है तो कहा गया नहीं हमें एक स्पेशिक क्याश इंडेक्स बताएं स्पेशिक प्राइच प्राइजिंगे यह हम उसके आधार पर अपनी accounting करेंगे तो यह मित्ले को ने बताता है कि इसमें क्या होता है कि replacement cost accounting techniques is an improvement over current purchasing power techniques and current project purchasing power technique का है एक improvement है replacement cost technique ठिक है accounting techniques बता गया one of the major weakness of current purchasing power technique is that it does not take into account the individual price related to the particular asset of a company आनि particular asset का जो एक index price होता है वह consider नहीं करता था कौन current purchasing power techniques current purchasing power techniques इसके लिए हमने एक नहीं technique को develop किया इसे हम जानतने है replacement cost accounting technique जो कि परति एक एक क्या करता है individual price index बताता है ठीक तो यहां परता गया है in the replacement cost accounting technique the index used are those directly relevant to the company particular asset आनि इसमें जो index होता है जो index price होता है वो क्या होता है वो क्या होता है जेनरी एक particular asset से related होता है जिसे हम क्या करते हैं जो इसमें प्राइस index हमारा होता है वो प्राइस इंडेक्स हम कर यूज करते हैं जो कि एक पार्टी कुलर इस स्पेसिफिक एसे से रिलेट करता है ठीक है तो और सभी चीज़े सेम है और यहां पर परते अगर हमारे पास सब्सक्राइब फर्नीचर है तो फर्नीचर के लिए क्या होगा एक अलग प्राइस इंडेक्स होगा और मसीन अगर हमारे पास होगी तो इसके लिए क्या होगा एक अलग प्राइस इंडेक्स होगा और हमारे पास लेंड होगी तो इसके पर लिए भी हमारे पास एक अलग प्राइस इंडेक्स होगा और जिसके आधार पर हम कन्वर्जन करते हैं करने का हमारा formula सेम है जैसे हम previous methods में जिस तरह से हम conversion करते थे उसी तरह से यहां भी conversion किया जाएगा इस method में भी historical balance sheet इस प्रते company के पाक्स दो balance sheet होता है जो कि एक historical cost के आधार पर बनाया जाता है और second जो पनाया जाता है current purchasing power techniques के आधा बनाया जाता है जिसको हम यहां पर replacement कर देते हैं ठीक है रिप्लेस्मेंट कर रिप्लेस्मेंट कर रिप्लेस्मेंट पर चेजिंग पावर techniques और यहां पर भी हमारा हो जाएगा profit and loss account भी होता है दोठों जो कि एक before conversion का होता है एक after conversion करने के बाद बनाया जाता है अब आते हैं थाड़ मेठर सब्सक्राइब current value accounting technique यह भी क्या है यह भी पिछले methods का improvement है मने पिछले method में भी पिछले techniques में भी कुछ weaknesses कुछ weakness थी उसको improve करने के लिए उसको eliminate करने के लिए इस method को लाया गया बताया गया है in the current value in counting technique और price level accounting all assets and liabilities are यहां देखे बस क्या किया गया है all assets and liabilities और पिछले जो हम previous methods के बारे में टेकनिक्स के बारे में discuss किये थे उसमें क्या था उसमें balance sheet as we like yes क्या था पियनल एकाउंट भी था ठीक लेकिन सिर्फ इस current value accounting टेकनिक्स में सिर्फ हुआ हम balance sheet के item का conversion करेंगे सिर्फ balance sheet asset and liabilities हमारी कहां होती है balance sheet में होती है सिर्फ उनके बाइलू में हम changing करेंगे और जो हमारा profit and loss account होगा उसको जसका तस हम रहने तेंगे जैसे हम बनाय जाता है ठीक हाने इस में एक company के पास दो balance sheet होता है जो कि एक historical cost के आधायर पर बना जाता है और दूसरा हमारा किस पर account होता है लेकिन एक और बात हो गई बना गया है balance sheet at their current value और market value अच्छा इसका मतलब क्या है देखे जैसे हमने land के लिए हमने क्या क्या land के लिए एक price index हमने हमें land के लिए एक price index बताया यह है कि price index की land के लिए price index रहेगा हम आ लेते हैं price index 2010 के लिए price index इसका hundred है यह 2015 के लिए इसका price index दो सर्पे माले ऐसा पताया गया है लेकिन हमने देखा क्या अब हम 2010 में क्यों हम लेंड कर देते उसकी बैल跟大家 रोट ठीट उसकी बैलव दो लाख रूपी ती 2015 में तब उसकी बैलू हम इस आधार पर निकालेंगे index के अधार पर निकालेंगे कितना निकल आता है लोगी सब्स्थ्रान और सफ़ आनि चार लाख रूप्य आ cheddar लेकिन रियल में हमने देखा क्या कि हमारे पास जो लेंड है ना उसकी मार्केट बैलू रियल में छह लाग पे हो गई है अच्छ छे लाग रिपे हो गई है और इंफ्लेशन एकाउंटिंग करने का क्या फायदा हुआ जब हमने करेक्ट प्राइस लिखा ही नहीं जो यहां हमने लेंड लिखा था ना उसकी जो बैलू थी वो कितनी थी मतलब हिस्टोरिकल कॉंस्ट एकाउंटिंग के आधार पर दो इसको इलिमिनेट करने के लिए बताया गया कि हम करेंट मार्केट करेंट पर इसका वैल्यूएशन करेंगे या मार्केट वैलू पर वैल्यूएशन करेंगे अपने लेंड का साब साब जो मार्केट में बैलू चल रही होगी मार्केट करना हम वहीं बैलू यहां पर लिखे कि विल्ग्रेता मनें इसा मांनते हैं कि क्रेता को मार्केट के क्या करेंट कॉश्ट एकाउंटिंग करेंट कोस्ट एकांटिंग बताया गया दा बिट्रीस गवर्मेंट दा इस गौर्मेंट appointment committee known as Sandylands committee under the chairman chief of Mr. Frensic Sandylands to consider and recommend the accounting for the price level change आने price level change inflation के लिए inflation आने inflation होने की वज़ा से जो accounting की जाने वाली है इससे सम्मंधित British government ने एक committee appointment किया जिसको हम किस नाम से जानते हैं कोई भी new अगर कुछ कोई भी नया invention किया जाता है तो जाइन सी बात है कोई law आता है जिसे company एक्ट या income tax एक्ट या business law जो कोई भी law जब introduce किया जाता है तो उससे पहले एक committee बनाई जाती है जो की की जो की जाकर public की बीच में उस सर्च करें अपनी रिपोर्ट में एक अपनी रिपोर्ट त्यार करें और बाद में जब एक रिपोर्ट एक committee क्या करती है एक report बनाती है और रिपोर्ट के recommendation के आधार पर कोई भी law बनाय जाता है तो बताया गया inflation accounting जो एक committee की गई थी उसने अपनी रिपोर्ट से अफी ग्रिटिस गवर्मेंट को और उस रिपोर्ट में क्या बताया गया था कि जो इंफलेशन एकाउंटिंग हम करें गया आप जा पीछ तीन मेठर्स जाय है उनको भूल जाये चीद इन को छोड़िये वो मेथर्स अच्छे नहीं है इनका कहना में यही था और हम आपको एक निव मेथर्स बता रहे हैं और आप इसके आधार पर इन्फिलेशन एकाउंट करिए जिसको कहा गया CCA Current Cost Accounting और इस एकाउंटिंग में बताया क्या गया है इसमें बताया क्या गया है पताया गया कि दख कमीटी प्रजेंटेड इस रिपोर्ड इन दी यह दो हजार नहीं सो पच्छतर में रिपोर्ड प्रजेंट क्या गया देखे ए बहुत बार एक्जाम में आया हुआ है आप लोग इसको याद रखेगा कि यह कमीटी किस से रिलेटेड है अब यह यह और यह मेथड इस मेथड को कब इंट्रोडिउस किया गया था इस समय एड रिकमांडेट दा एडोप्शन आप करेंट अंब कोस्ट एकांटिंग टेकनिक इंदी फ्लेश अफ करेंट पचेंजिग पावर आफ रिप्लेसमेंट कोस्ट एकांटिंग टेकनिक मतलब मेथर्स को बताया गया मतलब इंट्रोडिश किया गया डॉक्ट करने के लिए कहा गया और इसमें क्रक्स क्या है क्रक्स अब दी करेंट कोस्ट एकाउंटिंग टेकनिक इस दा प्रिपर रेसर आफ फानियस से इस्टेटमेंट अन दी करेंट बैलू आफ इंडिविजु जोसर यह एक है फिल इकाउंट ठील एकाउंट किल अनि इसम्हें परते कंपनी के पास दो बैलेंट सीत होगा Et着 doள snore जोकी एक हिस्टोरिकल प्थ के आधार पर बनाय जाएगा एक जो होगा हो हिस्टोरिकल कोष्ट कर आधार बनाया जाएगा एंड सिकेंट जो हों वो किस बना जाएगा करेंट कोष्ट एकाउंटिंग के दर्भ बना जाएगा जो की बेश्ट होगा किस पर करेंट बेल्व पर होगा करेंट बेल्व आफ इंडो जाने मार्केट बैलू पर मार्केट बैलू पर ठीक तो हम अपने इस लेचर को यही इंड कर देते हैं और आज हमारा इंड हो चुका है इंफलेशन एकाउंटिंग का टॉपिक और अगले वीडियो से हम अगले टॉपिक को डिसकस करेंगे तब तक के लिए जय हिंड है